Ganga Vilas river cruise हर किसी के लिए ये नाम थोड़ा आश्चर्य से भरा हुआ है, इसलिए क्योंकि इसमें इतनी सारी खासियत है, इतनी व्यवस्थाएं दी गई है और ख़ास करके ये है कि ये विश्व का, अब समझने वाली बात है, विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज है और ये लग चुका है पटना के भद्रघाट के किनारे। अब इसमें समझने वाली बात है, हमारे पीछे आप भीड़ देखिए, वो भीड़ आपको नज़र आ रहा होगा और ये सारे जो भीड़, जितने भी भीड़ नज़र आ रही है, वो सिर्फ और सिर्फ यह देखने के लिए आए हैं कि आखिर गंगा विलास रिवर क्रूज़ में खासियत क्या है। आखिर टाइटेनिक का नाम लोग काफ़ी सुने थे, लेकिन टाइटेनिक के बाद अगर कोई दूसरा नाम सुनने को मिल रहा है तो वह है गंगा विलास रिवर क्रूज़। हर किसी की एक कोशिश हो रही है कि काश उसके आसपास भी पहुंच जाएं, लेकिन दुर्भाग्य कहिए या एक सावधानी कहिए कि लोगों को वहाँ दूर दूर तक जाने को मनाही है, इसलिए कोई लोग वहाँ नहीं जा पा रहे हैं। लेकिन हर छोटे छोटे बच्चे, बड़े बुजुर्ग, महिलाएं, हर तबके के लोग आ रहे हैं और आ, इसको देखने के लिए आ रहे हैं, इसकी खासियत को जानने के लिए आ रहे हैं। हमारे साथ कुछ एक फैमिली भी है, इनसे भी जानते हैं। आप लोग गंगा विलास रिवर क्रूज़ देखने आए हैं, पास में ही घर है?
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ, पास में ही है।
क्या सुने थे जो आपको फैमिली के साथ मिलके आने का मन किया?
नहीं, कुछ ऐसा नहीं, सुन रहे थे कि यहाँ पे गुजर रहा है, यहाँ पे स्टे है, तो हम लोग बस कौतूहल बस देखने आ गए इसको।
देख करके कैसा लगा? क्या कुछ अलग क्या दिखा आपको?
लगा कि शिप के रास्ते भी, पानी के रास्ते भी हम लोगों का आवागमन का साधन जो है बन रहा है, है ना, भविष्य के लिए अच्छा है। ट्रैफिक रोड पे बहुत ज़्यादा है, तो ये भी एक रास्ता सरकार अच्छा बना रही है।
मोदी जी की एक अच्छी पहल बताई बताई जा रही है, क्योंकि सारा जो जिस इसमें जितनी भी सुविधाएं और व्यवस्थाएं हैं सारा भारतीय परंपराओं से लैस है।
हाँ हाँ, सुनने में ऐसा आया है, अच्छा है, देश का विकास हो रहा है।
बाबू ये देखी गंगा विलास रिवर क्रूज कैसा लगा?
अच्छा लगा।
इससे पहले इस तरह का कभी देखी थी?
नहीं।
जहाज कभी नजर आया था?
नहीं, इस तरह का
नहीं आया था। देखकर कैसा लगा?
अच्छा लगा।
स्कूल में जाओगी तो क्या बताओगी?
कि मैंने भी एक ऐसा क्रूज़ देखा ये वाला।
आंटी, आप लोग का तो एज लगभग फिफ्टी के आसपास होगा, कभी आ, नदी के माध्यम से भी गई होंगी या फिर जहाज़ बहुत तरह का देखा होगा आपने, लेकिन क्या ये क्रूज जो देख रही हैं इससे पहले आपको?
नहीं ऐसा ना, ऐसा नहीं देखे थे। पानी वाला वो पहले देखे थे, पानी वाला जहाज़ देखे थे सोनपुर जाने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं था, ये दूसरे किस्म का है।
हम्म। इसमें होटल वगैरह सारा कुछ है।
अच्छा, वो तो अंदर जाने का अलाउ नहीं है तो हम कैसे देख पाएँगे।
हाँ, इसी यही खासियत है इसकी। इसकी खासियत क्या बताएंगे आप?
अच्छा है, लॉन्ग सफ़र के लिए इसमें है कि बाकी सारी सुविधाएँ हैं।
चलिए कुछ हॉलीडे के तरह हम लोग उसको एंजॉय कर सकते हैं। कभी घूमने जाना हम लोग को हुआ तो अपना जो भी स्टे हो अपना हॉलीडे की तरह से हो एंजॉयमेंट कर सकते हैं।
तो आप देखिए तस्वीरों में एक लोगों में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है और इस क्रूज़ को लेकर के, इस क्रूज़ का लगभग ये तो 2020 में इसका उद्घाटन होना था, लेकिन कोरोना को लेकर के इस चीज़ को रोक दिया गया और 2023 में जाकर इसका जो कहें आवागमन का जो साधन है इसे बनाया गया। और बनाने के साथ साथ इसकी इतनी खासियत और विशेषताएं इसमें है कि हर कोई, आप देखिए कि आसपास गंगा किनारे पर ऐसे गंगा का दृश्य देखने के लिए लोग आते थे, लेकिन आज जो भीड़ हमारे आसपास है और लोगों की जो बातें आपने सुनी वो सिर्फ इस गंगा विलास रिवर क्रूज़ को देखने के लिए है। और ये कल शाम को आया है यहाँ पर और आज शाम तक इसका रुकना है यहाँ पर। ऐसे में लोगों के लिए एक देखने का जो एक जगह होता है, एक मनोरंजन का साधन होता है, वो यह गंगा विलास रिवर क्रूज बन चुका है। अब हालांकि प्रोटेक्शन के मामले में हम बता दें तो आप देखिए इस गंगा विलास रिवर क्रूज के आसपास कोई नाव वगैरह भी नहीं चल रहा है, ताकि कुछ लोग इस नाव के माध्यम से भी उसके आसपास पहुंच जाए। तो एक सावधानी बरती जा रही है और इसका खासा ख्याल रखा जा रहा है ताकि एक जो इम्पैक्ट होता है विदेशियों पर वो गलत इम्पैक्ट नहीं जाए, इसका भी खासा ख्याल देखने को मिल रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे kashish news के साथ। अंकिता सिंह की रिपोर्ट।